नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के HP EXAMAFFAIRS में। आज हम हिमाचल प्रदेश के February मंथ के कंप्लीट करंट अफेयर्स करने वाले हैं। इससे पहले मैंने जनवरी मंथ के ऑलरेडी जो करंट अफेयर्स है वो कवर कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो देखनी होगी तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। हमारे चैनल पे जो है Himachal Pradesh Current Affairs नेम्स में एक प्लेलिस्ट भी बना दूंगा, उसमें जो है मंथली करंट अफेयर्स ऐड हम करते रहेंगे। तो आज जो है हम हिमाचल के February मंथ के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following are newly declared national importance wetland from Himachal Pradesh. तो कहना क्या चाहता है, निम्न में से कौन हिमाचल प्रदेश से नव घोषित राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि है। तो एक होता है रामसर वेटलैंड साइट, ठीक है। रामसर वेटलैंड साइट्स हिमाचल में तीन हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। उनका नाम क्या है, एक सिरमौर की रेणुका होगी, कांगड़ा की पोंग डैम होगी और लाहौल की चंद्रताल, ठीक है। ये क्या है, तीन रामसर वेटलैंड साइट्स है। मगर ये क्वेश्चन आपका रामसर वेटलैंड साइट से रिलेटेड नहीं है, इसमें बोल रहा है वेटलैंड्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस। तो अभी जो है दो February को क्या मनाया गया, वर्ल्ड वेटलैंड्स डे मनाया गया, हिमाचल में भी मनाया गया। तो उसमें जो है दो साइट्स को क्या डिक्लेयर किया, वेटलैंड्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस। तो जो रामसर वेटलैंड साइट है उससे ये अलग है, ठीक है। तो कौन कौन सी दो जगहों को जो है वेटलैंड्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस घोषित किया गया है, तो डायरेक्टली आपको आंसर बताता हूँ। इसका आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी, ठीक है। Rewalsar in Mandi and Khajjiar in Chamba. तो मंडी का जो रिवालसर है और चंबा का जो खजियार है, इसे क्या घोषित किया है, वेटलैंड्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस। तो जो रामसर वेटलैंड साइट है उसके साथ इसे कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक है। अभी दो February को क्या मनाया गया, वर्ल्ड वेटलैंड्स डे। उसमें जो है दो साइट्स को क्या घोषित किया गया, वेटलैंड्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस। उनका नाम क्या है, मंडी की रिवालसर और चंबा की Khajjiar. First right answer option C है। चलिए सेकंड देखते हैं, who has recently become the first Himachal woman commanding officer in the Indian army. तो हाल ही में भारतीय सेना में पहली हिमाचली महिला कमांडिंग ऑफिसर कौन बनी है, तो आपको नाम बताना है। ये इंडियन आर्मी में क्या बनी है, पहली हिमाचल से बिलोंग करने वाली कमांडिंग ऑफिसर, इनका आपको नाम बताना है। Colonel Madhuri Khanna, colonel Sapna Rana, colonel Shaili Chaudhary या कर्नल राजश्री देसाई। तो बताइए इनका नाम क्या है। सेकंड का जो राइट आंसर है वो है option B, colonel Sapna Rana. तो कर्नल सपना राणा जो है हिमाचल से बिलोंग करती है और ये इंडियन आर्मी में जो है पहली हिमाचली क्या बनी है, कमांडिंग ऑफिसर बनी है, यानी हिमाचल से बिलोंग करने वाली वुमेन है जो पहली कमांडिंग ऑफिसर बनी है इंडियन आर्मी में। तो सेकंड का राइट आंसर क्या है, option B colonel Sapna Rana. ये इंडियन आर्मी में एक बटालियन है जिसे ये जो है कमांड करने वाली है। तो सेकंड का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। How much is the per capita income of Himachal Pradesh more than the estimated national per capita income for 2023-24? Himachal में जो है प्रति व्यक्ति आय 2023-24 के लिए अनुमानित राष्ट्रीय प्रति व्यक्ति आय से कितनी अधिक है। तो अभी क्या है, आपका बजट आया था हिमाचल का, तो उसमें जो है पर कैपिटा इनकम बताई थी हिमाचल की, वो कितनी थी, दो लाख पैंतीस हजार एक सौ निन्यानवे, यानी पर व्यक्ति यानी एक आदमी कितना कमा रहा है साल में हिमाचल में, दो लाख पैंतीस हज़ार एक सौ निन्यानवे। तो अगर हम नेशनल लेवल पे देखें तो वो कितनी ज़्यादा है, ठीक है। अगर नेशनल लेवल पे या इंडिया लेवल पे एक व्यक्ति को देखें वो जो है हिमाचली जो व्यक्ति है उससे कम कमा रहा होगा, ठीक है, हिमाचल वाला ज़्यादा कमा रहा होगा अगर हम नेशनल लेवल पे देखें तो कितना ज़्यादा कमा रहा होगा, यही इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 49,345, ठीक है, 49,345 जो है वो ज़्यादा कमा रहा होगा हिमाचल का व्यक्ति, ठीक है। यहाँ पर जो हिमाचल में पर कैपिटा इनकम है वो नेशनल लेवल से ज़्यादा है, कितनी है, 2,35,199। तो अभी जो बजट है उसमें ये चीज़ जो है बताई गई थी। थर्ड का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए फोर्थ देखते हैं। Recently, with whom has the corporation signed an MOU for the facility of cashless travel in HRTC? तो हाल ही में HRTC ने कैशलेस सफर की सुविधा के लिए निगम के किसके साथ जो है MOU साइन किया है। तो MOU क्या होता है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। तो जो HRTC की बसेस है उसमें आपको जो है कैश देना पड़ता है, कहीं भी आप ट्रैवल कर रहे हो तो कभी कभार कंडक्टर है उसके पास जो है खुले नहीं होते, तो उसकी वजह से जो है यात्री है उन्हें जो है प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, या फिर कभी कभार कंडक्टर क्या करेंगे आपसे पैसे ले लेंगे, टिकट नहीं देते, तो वो जो है करप्शन कर लेते हैं। तो उस सब चीज़ को जो है खत्म करने के लिए अब कैशलेस ट्रैवल जो है स्टार्ट किया जा रहा है HRTC में। तो उसके लिए जो है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग स्टार्ट जो है साइन किया गया किसके साथ, SBI के साथ, ठीक है। SBI के साथ मिलकर जो है HRTC अब कैशलेस ट्रैवल जो है स्टार्ट करेगी HRTC बसों में, ठीक है। फोर्थ का राइट आंसर क्या है, फोर्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। तो HRTC ने किसके साथ जो है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है MOU साइन किया है, किसके साथ, SBI के साथ जो है साइन किया है। फोर्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए फिफ्थ देखते हैं। Recently under the international tour of teachers programme in the state, how many teachers from across the state are being sent on a 5 day tour in the first batch. तो हाल ही में प्रदेश में अध्यापकों के अंतर्राष्ट्रीय भ्रमण कार्यक्रम के तहत प्रथम बैच में हिमाचल प्रदेश में जो है कितने जो है अध्यापकों को 5 दिवसीय भ्रमण पर भेजा जा रहा है। तो हिमाचल से जो टीचर है टोटल कितने 200 टीचरों को कहाँ भेजा जा रहा है, सिंगापुर भेजा जा रहा है, ठीक है, सिंगापुर जो है भेजा जा रहा है उनको 5 दिन के लिए। तो ये एक इंटरनेशनल टूर ऑफ टीचर है जो हिमाचल सरकार ने चलाया, जिसमें 200 टीचरों को जो है सिंगापुर भेजा जाएगा। तो पहला बैच है उसमें कितने टीचरों को जो है भेजा जा रहा है, तो सिंपली इसमें पूछ रहा है। तो फिफ्थ का राइट आंसर क्या है, फिफ्थ का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, 102 टीचरों को जो है पहले बैच में जो है सिंगापुर भेज रहे हैं 5 दिन के लिए। जो सेकंड बैच होगा उसमें कितने को भेजेंगे, 98 को भेजेंगे, ठीक है। टोटल जो है 200 टीचरों को सिंगापुर जो है 5 दिन के लिए भेजा जा रहा है इस international tour of teacher programme के अंडर हिमाचल सरकार द्वारा। तो पहले बैच में कितने 102 टीचरों को जो है भेजा जा रहा है। फिफ्थ का राइट आंसर क्या है, फिफ्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए सिक्स देखते हैं। Recently Lochan Singh Pathania of which district of the state has become vice admiral in the navy. तो हाल ही में प्रदेश के किस जिले के लोचन सिंह पठानिया नौसेना में वाइस एडमिरल बन गए हैं? तो आपको बताना है इनका नाम क्या है, लोचन सिंह पठानिया। ये क्या बने हैं, नेवी में वाइस एडमिरल बन गए हैं। तो हिमाचल प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, हमीरपुर, कांगड़ा, शिमला या इनमें से कोई भी नहीं। तो सिक्स का राइट आंसर क्या है, सिक्स का जो राइट आंसर है वो है कांगड़ा। तो कांगड़ा के शाहपुर से ये बिलोंग करते हैं और ये नेवी में क्या बन गए, इंडियन नेवी में जो है वाइस एडमिरल बन गए हैं। इनका नाम क्या है, लोचन सिंह पठानिया।
ये इंडियन नेवी में जो है वाइस एडमिरल बन गए हैं। ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? कांगड़ा के शाहपुर से जो है बिलोंग करते हैं। सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन बी है। तो सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर करा रहा हूँ हिमाचल प्रदेश के, ठीक है। हिमाचल प्रदेश की कवर कर रहे हैं, ज्यादा क्वेश्चन नहीं होते हिमाचल प्रदेश के, इक्का दुक्का एग्जाम में आते हैं, मगर ऐसे छोड़ना नहीं है, गलती से आ जाए तो हम उन्हें कर लें। तो जो वीडियो में है 20 के अराउंड में हर महीने जो है हिमाचल की करंट अफेयर कराता हूँ और इतने ही इंपॉर्टेंट जो है बनते हैं। तो एक बार इस वीडियो को देख लोगे, आपको जो है और कुछ देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हिमाचल पर ज़्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन से होते हैं? नेशनल और इंटरनेशनल लेवल की। हिमाचल की जो है एक वीडियो देखो खत्म, अगली वीडियो देखो खत्म, तो मंथली एक वीडियो देखनी है बस। जैसे जनवरी की मैंने ऑलरेडी बना दी है, अब February की बना रहा हूँ, इसको देखो, नीचे जनवरी की देखनी होगी तो उसका लिंक भी आपको जो है मैंने दे रखा है। सेवन देखिए, under which service will Himachal Pradesh road transport corporation operated buses for religious places. तो हिमाचल प्रदेश पथ परिवहन निगम धार्मिक स्थानों के लिए जो है किस सेवा के अंतर्गत बसों को जो है संचालित करेगा? तो रिलीजियस प्लेसेस जैसे अभी जो है अयोध्या के लिए भेजी जा रही है बसेस, चिंतपूर्णी, ऐसे अलग अलग जगह के लिए, हरिद्वार के लिए भेज रहे हैं, बाहर हिमाचल से बाहर भी भेजी जा रही है। तो कौन सी जो है प्रोग्राम के अंडर इन बसेस को भेजा जाएगा, आपको बताना है कौन सी सर्विस है, इसका नाम पूछा जा रहा है आपसे। तो क्या है? प्रथम दर्शन सेवा, हिम कर्तव्य, हिमाचल दर्शन, इनमें से कोई भी नहीं। तो सेवन्थ का राइट आंसर क्या है? सेवन्थ का जो राइट आंसर है वो है प्रथम दर्शन सेवा। तो इस प्रोग्राम के अंडर क्या नाम है? प्रथम दर्शन सेवा। इसके अंडर जो है हिमाचल से बसें स्टार्ट की जा रही है अयोध्या के लिए, हरिद्वार के लिए, जो भी रिलीजियस प्लेसेस है वहाँ के लिए। तो इसका नाम आपको याद रखना है इस प्रोग्राम का क्या है? प्रथम दर्शन सेवा। सेवन्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। चलिए एट देखते हैं। Recently how many days long Jukaru Utsav has started in Pangi tribal area of district Chamba. तो हाल ही में जिला चंबा के जनजातीय क्षेत्र पांगी में कितने दिवसीय जकारू उत्सव का जो है आगाज हुआ है? तो ये फेस्टिवल का नाम याद रखना आपको, जुकारू, ठीक है। ये कहाँ मनाया गया? ये चंबा के पांगी एरिया में जो है मनाया गया। पूछा जा रहा है कितने दिन तक ये चलता है, 10 दिन तक, 12 दिन तक, 14 दिन तक। तो एट्थ का राइट आंसर क्या है? एट्थ का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, ठीक है। 12 दिन तक ये जुकारू उत्सव जो है मनाया जाता है चंबा के पांगी में। तो आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछ सकते हैं कि जुकारू जो उत्सव है ये कहाँ पर मनाया गया? तो चंबा के पांगी एरिया में मनाया गया। क्वेश्चन में यहाँ क्या पूछा है कि कितने दिन तक मनाया जाता है? तो 12 दिन तक जो है ये मनाया जाता है। तो एट्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए नाइन देखते हैं। Recently who has been given the additional charge of chairman of state selection commission Hamirpur. तो हाल ही में किसको राज्य चयन आयोग हमीरपुर के अध्यक्ष के अतिरिक्त कार्यभार सौंप दिया है? तो आपको बताना है जो हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग है हमीरपुर में, उसका चेयरमैन जो है उसका एडिशनल चार्ज किसको दिया गया है? डॉक्टर आर के पुर्थी को, डॉक्टर दीपक पुर्थी को, डॉक्टर सचिन पुर्थी को। तो इसका राइट आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर 9 का जो राइट आंसर है वो है डॉक्टर आर के पुर्थी। तो जो डॉक्टर आर के पुर्थी है इन्हें हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग जो कि हमीरपुर में बनाया गया है, बनाया तो क्या गया है, एच पी एस एस सी था, उसके बदले जो है उसका नाम चेंज करके क्या कर दिया है, हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग। तो उसका चेयरमैन जो है एडिशनल चार्ज दिया गया इनको, किनको? डॉक्टर आर के पुर्थी को। अभी कल ही जो है इमरजेंसी कैबिनेट भी बुलाई गई, उसमें जो है 817 का अब आपका रिजल्ट निकाला जाएगा। तो काफ़ी सारे बच्चे जो है शिमला में बैठे हुए थे रिज पे, वहाँ पर जो है भूख हड़ताल पे बैठे हुए थे, ठंड में बैठे हुए थे, बारिश में बैठे हुए थे। तो उन्होंने इतना संघर्ष किया, उसका फाइनली आउटकम आ गया है। अब जो गवर्नमेंट है वो जल्दी जो है रिजल्ट निकालेगी। किसके थ्रू निकालेगी? हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग हमीरपुर के थ्रू ही जो है इसका रिजल्ट निकाला जाएगा JOIT 817 का। इसमें लगभग 1500 से लेकर 1700 बच्चे जो है नौकरी लगेंगे। तो सोचिए इतने सारे बच्चों को रोजगार मिलना था, 3-4 साल से जो है सरकार लटका रही थी, मगर अब फाइनली जो है बोल दिया है कि हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग है उसके थ्रू जो है रिजल्ट निकाला जाएगा। तो वो जो बच्चे हैं इतना संघर्ष किया उन्होंने, उनको मैं कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ। अब जो है आपका रिजल्ट जल्दी से जल्दी आ जाए, यही आशा है। और जो बच्चे हैं 1500 से 1700 जो इसमें लगेंगे उन्हें जल्दी से जल्दी जो है अपॉइंटमेंट मिले, जल्दी से जल्दी जो है अपना वो कार्य जो है स्टार्ट कर पाएँ और उनको जो है रोजगार मिल जाए। मेन तो रोजगार की दिक्कत है हिमाचल प्रदेश में, इतने टाइम से जो है वैकेंसीज नहीं आ रही, बच्चे जो है एग्जाम देते जा रहे हैं मगर वैकेंसी उस लेवल की नहीं आ रही है। तो अब ऐसा है 1500 1700 बच्चे तो लगेंगे अगर इसका रिजल्ट आएगा। तो बहुत अच्छा काम किया आपने, काफ़ी टाइम से बैठे हुए थे वहाँ पर, तो बहुत अच्छा लग रहा है मुझे भी कि हाँ जल्दी से रिजल्ट आ जाए ताकि जो है बच्चों को रोजगार मिल सके। टेन देखिए, recently a three day state level Tshechu fair was inaugurated in Rewalsar of which district of the state. तो हाल ही में प्रदेश के किस जिले के रिवालसर में 3 दिवसीय राज्य स्तरीय छेचू मेले का शुभारंभ हुआ है? तो यहाँ पर पूछा क्या जा रहा है, एक छेचू फेयर है, ये लगता है कहाँ पर? रिवालसर में। तो पूछा जा रहा है रिवालसर कहाँ पर है? तो बहुत ईजी आंसर है, चंबा में है, शिमला में, मंडी में। तो राइट आंसर क्या है? मंडी। तो मंडी में है रिवालसर, वहाँ पर जो है छेचू फेयर लगता है। कितना? 3 दिन तक लगा था छेचू फेयर। अब अगर आपसे मैं पूछूं कि जो रिवालसर है वहाँ पर कितनी लेक्स है, तो वहाँ 7 लेक्स है, ठीक है। कुछ नाम है उनके, मैं मंडी से रहने वाला हूँ तो कुछ ऐसे नाम है, सुखसर है, कालासर है, कुंतभोग है, तो ऐसे ऐसे नाम है। जो रिवालसर है, कभी आप वहाँ पर जाने का मौका मिलेगा तो वहाँ पर आपको जो है बौद्ध धर्म के, सिख हो गए, हिंदू हो गए, तीनों धर्म के जो है टेम्पल्स वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो रिवालसर बहुत अच्छी जगह है और वहाँ पर जो है आपका छेचू फेयर लगता है। तो मैक्सिमम बच्चों को पता ही होगा छेचू फेयर कहाँ लगता है, रिवालसर में। और रिवालसर तो सबको पता है कहाँ है, मंडी में है। टेंथ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए इलेवन देखते हैं, where has the chief minister recently launch Indira Gandhi Pyari Behna Samman Nidhi. तो यहाँ पर थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, ठीक है, बहना सम्मान निधि होगा, ठीक है। हाल ही में मुख्यमंत्री ने कहाँ में पे जो है इंदिरा गांधी प्यारी बहना सम्मान निधि की जो है शुभारंभ किया है। तो इस योजना के अंदर जो है महिलाओं को 1500 रुपये दिए जाएंगे। तो कांग्रेस की गारंटी थी कि हाँ सभी महिलाओं को जो है 1500 रुपये देंगे। बाकी इसमें थोड़ा जो है अमेंडमेंट्स कर रहे हैं कि जैसे किसी लड़की के जो फादर हैं वो अगर गवर्नमेंट जॉब होंगे तो उन्हें नहीं मिलेंगे। तो वैसे वैसे जो है अभी नोटिफिकेशन आएगी उसमें लग जाएगा पता कि क्या क्या अमेंडमेंट्स की जा रही है। तो ये जो है शुभारंभ कहाँ से किया है, केलांग से, ठीक है, लाहौल स्पीति के केलांग से। यानी लाहौल स्पीति आपको पता है सबसे कम जनसंख्या है, तो सबसे पहले वहाँ पर दे दिया कि हाँ वहाँ पर देते। अब जो है कल ही जो है न्यूज़ में आया था कि अब जो है पूरे हिमाचल में ये दी जा रही है। बाकी जब नोटिफिकेशन आ जाएगी कंप्लीट उसमें बता देंगे कि किस तरह से ये देने वाले हैं। तो सभी जो महिला को है 1500 रुपये हिमाचल में दिए जाएंगे, जो भी एलिजिबल होंगी। किस योजना के अंडर, इस योजना का नाम याद रखना है, इंदिरा गांधी प्यारी बहना सम्मान निधि योजना, ठीक है, इंदिरा गांधी प्यारी बहना सम्मान निधि योजना। तो इसके अंडर जो है सभी महिलाओं को 1500 रुपये दिए जाएंगे। तो ये कांग्रेस की पांचवी गारंटी थी। तो ओपीएस भी दे दिया, जो 1500 रुपये का बोला था वो भी दे दिया, बस रोजगार रह गया, रोजगार अभी तक आया नहीं है, 1.5 साल हो चुके हैं।
चलिए ट्वेल्थ देखते हैं। Recently at which place in Himachal Pradesh chief minister Shri Sukhvinder Singh Sukhu ji has laid the foundation stone of Sukh Ashray Gram complex. तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश के किस जगह मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने सुख आश्रय ग्राम परिसर का जो है शिलान्यास किया है? तो एक आपका जो है ये बनाया जा रहा है क्या, सुख आश्रय ग्राम कॉम्प्लेक्स। तो ये पूछा जा रहा है कहाँ बनाया जा रहा है, जिला मंडी के धर्मपुर में, जिला कांगड़ा के लुथान में, जिला शिमला के सुन्नी में, या इनमें से कोई नहीं। तो ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या है? ट्वेल्थ का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, जिला कांगड़ा के लुथान में। तो कांगड़ा के लुथान में क्या बनाया जा रहा है? सुख आश्रय ग्राम कॉम्प्लेक्स। तो पहले एक योजना भी निकाली थी सरकार ने, क्या सुख आश्रय योजना थी, उसमें जो ऑर्फन पीपल हो गए, ऑर्फन बच्चे हो गए, उन्हें जो है वहाँ पर रखा जाएगा, उनके एजुकेशन का खर्चा उठाया जाएगा। तो उसी के तहत जो है ये सुख आश्रय ग्राम कॉम्प्लेक्स बनाया जा रहा है। कहाँ पर? कांगड़ा के लुथान में। तो यहाँ पर जो एल्डरली पीपल हो गए, वुमेन्स हो गई, ऑर्फन्स हो गए, उनको जो है रखा जाएगा। कितनी अकोमोडेशन है? लगभग चार सौ के अराउंड जो है अकोमोडेशन है। तो चार सौ के अराउंड जो है लोगों को यहाँ रखा जा सकता है, ठीक है। तो कहाँ पर बन रहा है ये सुख आश्रय ग्राम कॉम्प्लेक्स? ये बन रहा है जिला कांगड़ा के लुथान में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, थर्टीन क्वेश्चन है, Who has recently been appointed as the Vice Chancellor of Sardar Patel University Mandi Himachal Pradesh? तो हाल ही में किसे हिमाचल प्रदेश के सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी का कुलपति नियुक्त किया गया है? तो यहाँ आपको पता है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी में जो वल्लभ गवर्नमेंट कॉलेज था वहीं पर साइड में जो है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी बना दी गई है। तो उसका जो है वाइस चांसलर बनाया गया है, किसको बनाया गया है? प्रोफेसर ललित दास को, प्रोफेसर दिग्विजय चौहान को, प्रोफेसर अरुण पाठक को, प्रोफेसर ललित कुमार अवस्थी को। तो थर्टीन का राइट आंसर क्या है? थर्टीन का जो राइट आंसर है वो है option D, professor Lalit Kumar Awasthi को जो है वाइस चांसलर बनाया गया है। कहाँ का? सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी का। मंडी में जो है हमारी लाइब्रेरी भी आपको मिलेगी, कहाँ पर है? स्कॉडी पुल के पास, ठीक है। आर्मी कैंटीन रोड है स्कॉडी पुल के पास, वहाँ पर हमारी लाइब्रेरी भी आपको मिल जाएगी। तो लाइब्रेरी काफ़ी सारी है मंडी में, वैसे तो सारी लाइब्रेरी फुल है। मंडी को जो है हब बना दिया गया अब एजुकेशन का, आप देख सकते हो यूनिवर्सिटी भी खुल गई है, कॉलेज भी है। तो काफ़ी सारे बच्चे, कम से कम पाँच हज़ार के बच्चे तो वो मंडी में स्टडी कर रहे होंगे कॉलेज में, ठीक है। तो काफ़ी सारे बच्चे, सारी लाइब्रेरियाँ फुल है। अभी हमारी लाइब्रेरी का एक टप्पन ठाकुर नेम से जो है लड़का वो लगा है, क्या जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर लगा है। तो लाइब्रेरी जाया करो, वहाँ पर एक माहौल मिलता है आपको पढ़ने का। बाकी जाते रहोगे तो ऐसा है पढ़ते पढ़ते ही चीज़ें आपकी जो है क्लियर होती जाएगी। ऐसे नहीं कि आप वीडियो देख रहे हो, मैंने वीडियो तो बना दी है, वीडियो देख के जो है मैक्सिमम चीज़ें नहीं कवर होती, ठीक है। जब तक बुकों से प्यार नहीं करोगे, बुकें रीड नहीं करोगे, तब तक एग्जाम नहीं निकलते। वीडियो तो आपका एक काम आसान कर रहा हूँ कि हाँ बस आपको करंट अफेयर कहीं जाना ना पड़े, मगर ऐसा है जो आपको बुकें हैं अपने पास रखने की, हाँ मैंने ये बुक पढ़नी है। अभी जैसे Himachal Pradesh state cooperative bank में दो सौ बत्तीस क्लर्क की वैकेंसी चाहिए, तो सिलेबस अपने पास रखो, प्रीवियस ईयर पेपर चेक करो कैसा है, कट ऑफ कितनी है, सब कुछ चेक करो और उसके हिसाब से जो है आपको पढ़ना है। ऐसे नहीं कि टोटली जो है यूट्यूब पे डिपेंड करना है, हाँ यूट्यूब से ही पढ़ूंगा। तो ऐसे मैथ में वीक हो, रीजनिंग में वीक हो, तो यूट्यूब के टॉपिक देखो, मगर बुक के अपने सामने रखो, रोज़ प्रैक्टिस करो, तो वो चीज़ें ज़्यादा अच्छी होती है। तो लाइब्रेरी में आपको वही माहौल मिलता है, बच्चे पढ़ने वाले मिलते हैं, साइड में बच्चे बैठे होंगे वो भी तैयारी कर रहे हैं, उनसे कुछ सीखने को मिलेगा। कोई लग जाता है वो अपनी गाइडेंस आपको देगा कि हाँ मैंने कैसे एग्जाम क्लियर किया। तो लाइब्रेरी जाना बहुत ज़रूरी है। मंडी में तो काफ़ी सारी लाइब्रेरी है, बाकी हर जगह ही मिलेगी। आजकल लाइब्रेरी का ट्रेंड ही बन गया पूरे हिमाचल।
फोर्टीन देखिए, recently Aastha express train for Ayodhya has been started from which railway station of Himachal Pradesh. तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन से अयोध्या के लिए आस्था एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत की गई है? तो जो है अयोध्या, अयोध्या के लिए जो है ट्रेन चलाई जा रही है हिमाचल प्रदेश से आस्था एक्सप्रेस ट्रेन। तो ये कहाँ से जो है इसकी शुरुआत की गई है? तो डायरेक्टली आपको आंसर बताता हूँ, अम अंदौरा रेलवे स्टेशन, ठीक है, अम अंदौरा रेलवे स्टेशन है, यहाँ से जो है आस्था एक्सप्रेस ट्रेन चलाई जाएगी अयोध्या के लिए, ठीक है। तो जो अनुराग ठाकुर जी थे उन्होंने इसका जो है स्टार्ट किया था ये आस्था एक्सप्रेस ट्रेन अभी फिलहाल में ही। तो ये जो है अयोध्या तक जाएगी आपकी, कहाँ से? अम अंदौरा रेलवे स्टेशन से जो है अयोध्या तक जाएगी। कौन सी? आस्था एक्सप्रेस ट्रेन। 14 का राइट आंसर ऑप्शन ए है, अम अंदौरा रेलवे स्टेशन। 15 देखिए, With which of the following has Himachal Pradesh signed an MOU to provide consultancy service for setting up state of the art automated milk processing plant? तो निम्न में से किसके साथ हिमाचल प्रदेश ने अत्याधुनिक स्वचालित दूध प्रसंस्करण संयंत्र की स्थापना के लिए परामर्श सेवाएं प्रदान करने के लिए जो है समझौता ज्ञान पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? तो एक एमओयू यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है साइन किया गया है state of the art automated milk processing plant जो है सेटअप करने के लिए। तो किसके साथ किया गया? डायरेक्टली आंसर बताता हूँ, एनडीडीबी, ठीक है। एनडीडीबी की फुल फॉर्म क्या है? नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड। तो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के साथ जो है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है किसने? हिमाचल प्रदेश सरकार ने, ताकि जो है सेटअप किया जा सके, क्या एक मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट जो है सेटअप किया जा सके। तो 15 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए 16 देखते हैं। Gahar valley where Gochi festival was recently celebrated is located in which of the following district. तो गाहर घाटी जहां हाल ही में गोची उत्सव मनाया गया निम्न से किस जिले में स्थित है? तो आपको बताना है ये गाहर वैली कहाँ पर है। अगर आपको ये भी पता है कि गोची फेस्टिवल कहाँ मनाया जाते हैं तो आप इसका आंसर बता सकते हो, ठीक है। तो गोची फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? ये लाहौल एंड स्पीति में मनाया जाता है। तो गाहर वैली भी आपकी लाहौल एंड स्पीति में होगी। तो जो गाहर घाटी है यहाँ पर जो है गोची फेस्टिवल मनाया गया है अभी हाल फिलहाल में ही, और ये कहाँ पड़ती है? लाहौल स्पीति में पड़ती है। 16 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए 17 देखते हैं, और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है। Recently, which institute will conduct research on growing peony flowers of Netherlands for the first time in the country? तो हाल ही में कौन सा संस्थान देश में पहली बार नीदरलैंड की पियोनी फूल को उगाने पर शोध करेगा? तो कौन करेगा? ये नीदरलैंड का पियोनी फ्लावर्स है जिसे जो है यहाँ पर भी उगाया जा रहा है इंडिया में। तो इसके ऊपर जो है रिसर्च करने वाला है कौन सा जो है इंस्टीट्यूट रिसर्च करेगा? एनआईटी हमीरपुर, आईआईटी मंडी या सीएसआईआर पालमपुर। तो 17 का राइट आंसर क्या है? 17 का जो राइट आंसर है वो है सीएसआईआर पालमपुर। तो सीएसआईआर पालमपुर जो है इस पर रिसर्च करने वाला है नीदरलैंड की पियोनी फ्लावर से, जिसे फर्स्ट टाइम जो है हमारी कंट्री में भी उगाया जा रहा है। तो इसके ऊपर शोध कौन कर रहा है? सीएसआईआर पालमपुर। तो 17 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो ये आपके इंपॉर्टेंट हिमाचल के करंट अफेयर्स थे जो इस महीने बनते हैं। तो प्लेलिस्ट मैंने अपने चैनल पे बना दी है, वहाँ पर जो है आपके लिए मंथली करंट अफेयर्स मैं डालते रहूँगा हिमाचल प्रदेश के। नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के करंट अफेयर्स भी आपको मिल जाएंगे, उसके लिए भी मैं जो है एक प्लेलिस्ट हमारे चैनल पे बना दूंगा। तो इस वीडियो को इतना रखता हूँ, बाकी आपसे अगली क्लास में मिलूंगा, तब तक के लिए शब्बा खैर, थैंक यू।